Hello friends, standard 11 chapter number 8 general proper, जिसमें हम देख रहे थे एग्जाम्पल 2। यहाँ receive the following in the proper general, general proper of Shri Amrit, बराबर। जन, अमृत के बुक में हमें जनरल लिखनी है। देखो सिंपल चीज है, यहाँ गुड्स कैश, सेल्स के अलावा कैसे भी जाए तो हमें परचेस यहाँ क्रेडिट करना है, बराबर, ये याद रखना है। सेल्स के अलावा गुड्स कैसे भी जाए, बराबर, आ, तो हमें क्या करना है, परचेस क्रेडिट करना है, बराबर, वो याद रखना है। 2014 अक्टूबर 1 give the goods of 1500 in charity. Charity में हमने क्या किया, गुड्स दिया हुआ है, बराबर। तो गुड्स देते हैं तो क्या होगा, चैरिटी अकाउंट पहले तो हमारा खर्च है तो एक्सपेंस है, तो यहाँ 2014 1 charity account debited to purchase account 1500 1500, goods गया है यानी क्या होगा, परचेस लिखेंगे, बराबर। कैश होता तो कैश लिखते नीचे। दूसरा distributed goods of the 3000 as free sample, बराबर, फ्री सैंपल के लिए हमने गुड्स दिया हुआ है, यानी फ्री सैंपल जो भी देते हैं वो क्या होता है, एडवर्टाइज होता है, बराबर। तो एडवर्टाइज के लिए दिया हुआ है, तो यहाँ सेकंड नंबर देख लो, advertise expense account debited, debited to purchase account. यहाँ गलती से यहाँ 3000 इस साइड लिखा हुआ है, पर ये कहाँ आएगा, यहाँ लिखना है 3000। Okay, then third number, two goods of twenty five hundred for the business for personal use. Personal use घर पे ले जाते हैं, यानी हमारा के उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग बोलते हैं, बराबर। यहाँ अंगत नि-, निजी खर्चा हुआ, यानी drawing account debited to goods गया, यानी परचेस अकाउंट क्रेडिट होगा, बराबर, 2500 2500। उसके बाद फोर नंबर देख लो, a bill of 4000 expected by the Priyanka was dishonored on the maturity date, बराबर। मैच्योरिटी डेट जब आई बिल्स की, वो क्या हुई, कैंसिल हो गई, अरे एक्सेप्ट, अ, की हुई है वो कैंसिल हो गई, बराबर, डिसऑनर हो गई, तो उससे उल्टी एंट्री हो गई। वैसे बिल्स हम, आ, लिखते हैं तो क्या होता है, bills receivable account debited to Priyanka account, पर उसका उल्टा होगा क्योंकि कैंसिल हो गई है, यानी उसकी उल्टी एंट्री होगी। प-, आ, Priyanka's account debited to bills receivable account, बराबर, 4000 4000। ओके, अब उसके बाद देखो, आ, an amount of three, uh, 3500 receivable from the Naresh cannot be a collect from him. अब नरेश के पास से हमें पैसे मिल सकते नहीं है। देखो यहाँ किसी के पास से पैसे नहीं मिलते तो उसको क्या बोलते हैं, बैड डेब्ट्स अकाउंट बोलते हैं, बराबर। यानी bad debts account debited to Naresh account. Business में बैड डेब्ट्स होती रहती है तो उसके हिसाब से यहाँ, यहाँ बैड डेब्ट्स लिखा हुआ है 3500 3500। Six number, a bill of 2000 Endorse in favour of Pankaj against debt of 2015। अब हम क्या करते थे कि पंकज से देने थे 2015, पर उसको दिया कितना, बिल्स कितनी दी, सिर्फ 2000 की हमें बिल्स लिखी, बराबर। यानी Pankaj account 2015, bills receivable account 2000 और डिस्काउंट अकाउंट वो कितना आएगा 50 रुपीज, बराबर। बिल्स इंडोर्स टू पंकज, बराबर, वो कैंसिल हुई थी इसके लिए। Goods of the 5000 were destroyed by the fire for which the insurance company accepted a claim of five four thousand, बराबर। फाइव का हमारा गुड्स गया, पर उसमें से इंश्योरेंस कंपनी वाले ने 4000 डिक्लेयर किया कि इतना हम देंगे, पर उसने दिया नहीं अभी, बराबर। दिया होता तो कैश अकाउंट डेबिट कर दे, पर दिया नहीं है, लिखा हुआ उसने मंजूर किया हुआ है कि भाई 4000 हम देंगे, यानी insurance company account 4000 rupees, 1000 का जो लॉस हुआ वो लिखना है, loss by the fire 1000 rupees, और टोटल हमारा गुड्स कितना गया 5000 रुपीज, यानी to purchase account credited 5000 rupees. Okay, then purchase of the furniture of 8000, uh, against the goods costing 7000, बराबर। अब यहाँ देखो कि गुड्स की कॉस्टिंग वैसे एट था, सेवन थाउजेंड का जो गुड्स था उसी जगह हमने फर्नीचर कितना किया 8000 का, बराबर। तो फर्नीचर कितना था उससे हमें कोई मतलब नहीं, गुड्स हमारा कितना गया उससे मतलब है, बराबर। यानी furniture account debited to purchase account 7000 7000, यानी हमें फर्नीचर 7000 में पड़ा वो हम मान सकते हैं, बराबर। और सबका टोटल करना है, टोटल हम वैसे ही रहेगा, सेम वैसे ही। दूसरा सम देखो, यहाँ क्लोजिंग एंट्री है, यहाँ क्या क्या दिया हुआ है, आ, purchase account balance, sales account balance, carriage inward balance account, balance of the, uh, salary account and balance of the dividend account 3000 rupees, बराबर। जो गुड्स के रिलेटिव है या फैक्ट्री में जो भी खर्चे, खर्चे होते हैं तो वो ट्रेडिंग अकाउंट में क्लोज करके ले जाते हैं, और जो एक्सपेंस है, बराबर, sales distribution expense, office expense, बराबर, तो वैसे फाइनेंशियल एक्सपेंस है तो वो कहाँ ले जाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, बराबर। तो यहाँ देखो पहला क्या लिखा है, परचेस लिखा हुआ है, बराबर। परचेस गुड्स के रिलेटिव है, यानी क्या होगा वो ट्रेडिंग अकाउंट में। परचेस डेबिट होता है, परचेस क्या होता है, डेबिट होता है, तो हम उसको क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे।
बराबर। Trading account debited to purchase account seven thousand five hundred, seven thousand five hundred, बराबर। उसके बाद दिया है balance of the sales, sales debit होता, क्रेडिट होता है तो उसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, यानी sales account debited to trading account, वो भी गुड्स के रिलेटिव है यानी ट्रेडिंग में आएगा। Carriage inward account, carriage inward यानी क्या होता है, जो भी हमने परचेस किया है वो हम, आ, उसके लिए जो टेम्पा भाड़ा के कुछ भी रेंट लगता है, बराबर, टैक्सी भाड़ा के जो भी लगता है, तो उसके लिए उसको क्या बोलते हैं, करेज इनवर्ड अकाउंट, बराबर। वो लाने के लिए यानी फैक्ट्री में यूज होगा, बराबर, यानी क्या होगा, ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा। करेज आउटवर्ड होता तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता, बराबर, यानी वो एक्सपेंस है, एक्सपेंस डेबिट होता है तो हम उसको क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, बराबर, यानी trading account debited to carriage inward account two thousand, two thousand, okay. Balance of the salary, salary office में होती है और फैक्ट्री में वेजेस होती है, तो office expenses profit and loss account में जाता है, बराबर। यानी क्या होगा, सैलरी अकाउंट जो एक्सपेंस है वो डेबिट होता है तो उसको क्रेडिट करेंगे, बराबर। Profit and loss account debited to sales, salary account two twenty thousand, twenty thousand, okay. Then balance of the dividend account, बराबर, डिविडेंड अकाउंट, डिविडेंड हमें मिलता हुआ है यानी हमारी इनकम होती है, इनकम डेबिट क्रेडिट होती है तो उसको क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, बराबर, यानी dividend received account debited to profit and loss account three thousand, three thousand, okay, बराबर। उसके जैसे ही यहाँ कुछ एंट्री दी हुई है कि क्लोजिंग स्टॉक करना है, क्लोजिंग करना है, यानी closing stock twenty thousand rupees salary दी है, अनपेड, अनपेड सैलरी है, and four thousand incurred for interest and depreciation five, five hundred on machinery is to be written off, बराबर। क्लोजिंग स्टॉक वो क्या होता है, क्रेडिट होता है तो उसको डेबिट करेंगे, closing stock account debited to trading account, बराबर, twenty thousand, twenty thousand. Salary हमारी अनपेड है, बराबर, तो क्या लिखेंगे, salary account debited to unpaid salary account five thousand, five thousand. ये याद रखना है, यहाँ अनपेड सैलरी होता है तो क्रेडिट होता है, बराबर, salary account debited to unpaid salary account. Same वैसे यहाँ इंटरेस्ट मिला हुआ बाकी है, बराबर, तो यानी interest incurred account debited to interest account, बराबर। ये सैलरी एक्सपेंस था तो डेबिट हुआ, और यहाँ इंटरेस्ट एक्सपेंस इनकम है यानी क्या होगा, क्रेडिट होगी, बराबर। Then उसके बाद क्या लिखा है, depreciation five thousand on machinery, machinery पे डेप्रिसिएशन गिना हुआ है, यानी क्या होगा, depreciation account debited to machinery account. Depreciation हमारा लॉस होता है, बराबर, यानी depreciation account debited to machinery account five thousand, five hundred, five hundred, बराबर, और टोटल कर देना है। सेम वैसे ही यहाँ एक्सरसाइज में एंट्रीज दी है, वो आपको होमवर्क में करनी है। बहुत सिंपल है, फोर या फाइव सम ही दिया है, सेम आगे जो हमने किया वैसे ही यहाँ करना है, बराबर।